हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। आज मैं लेकर आ गई हूँ फर्स्ट पेपर के क्वेश्चंस को, जो कि सेकंड सेमेस्टर के लिए है। तो आपको यहाँ पे जानकारी देना चाहूँगी कि सेकंड सेमेस्टर के लिए एक प्लेलिस्ट क्रिएट की गई है। आप उस चैनल में जाएं, फिर प्लेलिस्ट पर जाएं, तो प्लेलिस्ट में आपको इससे रिलेटेड सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम अपने क्वेश्चन पेपर पर चलेंगे। इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं उसकी सूचना, उसकी नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच सके। यहाँ पर शोध से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, उसी का आज हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। शोध कार्य प्रणाली में सम्मिलित अवस्था है, तो ये सभी के सभी सम्मिलित हो जाएंगे। नए आंकड़ों का संयोजन भी होता है, आंकड़ों का परिवर्धन भी होता है और आंकड़ों की पुनर्व्याख्या भी की जाती है, तो इसमें सभी के सभी हो जाएगा। शोध कार्य प्रणाली के विकास में शामिल होते हैं, तो ये सभी की सभी प्रक्रियाएं शामिल होती हैं, जैसे कि प्रक्रिया की शुरुआत, संश्लेषण और विवेचना, तो ये सभी के सभी हो जाएंगे। शोध कार्य प्रणाली का दूसरा स्तर, तो जब हम शोध करते हैं तो एक चरणबद्ध तरीके में करते हैं, तो उस प्रक्रिया के अंतर्गत जो दूसरा चरण है वो कहलाता है आपका विश्लेषण। सौ ऑप्शन यहाँ पे हम करेक्ट कर लेंगे। फिर शोध कार्य प्रणाली का तीसरा चरण, जब तीसरे चरण की बात होती है तो हमारा हो जाता है संश्लेषण। शोध कार्य प्रणाली का अंतिम स्तर, जब शोध हम कंप्लीट करने वाले होते हैं तो उसका सबसे अंतिम चरण स्टेप आ जाता है निष्कर्ष का, कि हमने उस शोध से क्या यानी कि क्या कंक्लूजन निकला। ऐतिहासिक अनुसंधान प्रविधि में सामान्यतः कितने सोपान होते हैं, तो कुल मिला के छः सोपान या छः चरण हम कह सकते हैं। ऐतिहासिक अनुसंधान प्रविधि में प्राकल्पना का संबंध किस सोपान से होता है, तो ये सोपान होता है द्वितीय। सबसे पहले समस्या आती है, उसके बाद परिकल्पना या प्राकल्पना आती है। ऐतिहासिक अनुसंधान प्रविधि के पांचवें सोपान का संबंध है, तो ये संबंध होता है सांख्यिकी प्रवृत्तियों का प्रयोग होता है। सौ ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ऐतिहासिक अनुसंधान अनुसंधान प्रविधि के चतुर्थ सोपान का संबंध है, तो उत्तर बनेगा हमारा प्राकल्पना का प्रदत्तों का संकलन, और ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ऐतिहासिक अनुसंधान में आंकड़ों की प्राप्ति की जाती है, तो ये आंकड़ों की प्राप्ति होती है सांख्यिक प्रविधियों सांख्यिक प्रविधियों के द्वारा। इतिहास में ला गॉफ का संबंध है, ला गॉफ का संबंध होता है अनालवादी अनालवादी इतिहास लेखन से। आगे देखते हैं, इसमें से किसे नौसिखिया इतिहासकार के नाम से जाना जाता है, तो ये है फिलिप रोज।
Merchant time and changes time in the middle age नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये हो जाएँगे जॉक गॉफ। आपको जानकारी देना चाहूँगी, अगर आपके पास किसी प्रकार का सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स का प्रयोग करें और इन वीडियोस को एक से दो बार ज़रूर देखें ताकि ये इसे आपको ये लर्न हो सके, याद हो सके। मार्क्स हिस्टोरियोग्राफी ग्रुप की स्थापना में सहयोग दिया था, तो किसने सहयोग दिया था? ये दिया था ई पी थॉम्सन हो जाएँगे। आज की प्रसिद्ध पत्रिका past and project pro, project का बीजारोपण किया था, तो ये बीजारोपण हुआ है मार्क्सवादी हिस्टोरियोग्राफी ग्रुप के द्वारा, ऑप्शन करेक्ट होगा। किसने आर्यों की प्राचीन सामुदायिक व्यवस्था की समाप्ति के पश्चात भारत में दास समाज के उदय का दावा किया? तो ये उदय का दावा करने वाले थे डांगे। ये वीडियोस मुश्किल से पाँच या दस मिनट के ही होते हैं, तो इसको रिवीजन करने में भी आपको टाइम नहीं लगेगा। और आप सबसे फिर से यही कहना चाहूँगी, इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मुझे सही डायरेक्शन मिलेगा आपको आपके लिए वीडियो बनाने के लिए, तो एक लाइक ज़रूर करें अगर आपको ये पसंद आता है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। डी डी कौशाम्बी का संबंध है, तो डी डी कौशाम्बी का जो संबंध रहा है वो रहा है मार्क्सवादी इतिहास लेखन से। फिर डी डी कौशाम्बी ने भारतीय समाज के संदर्भ में स्वीकार किया, क्या स्वीकार किया है? तो दासों के अस्तित्व को स्वीकार किया है डी डी कौशाम्बी ने। निम्न में से किसने डी डी कौशाम्बी को सर्वश्रेष्ठ मार्क्सवादी इतिहासकार घोषित किया है? तो ऐसी घोषणा करने वाले हैं सतीश चंद्र, सौ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आर एस शर्मा इतिहास लेखन के संदर्भ में किस विचारधारा का प्रयोग करते हैं? तो ये विचारधारा थी मार्क्सवादी। इन, इनमें से किसने भारत में समा, सामंतवाद के विकास के को क्षेत्रीय प्रभावशाली व्यक्ति को एक शक्तिशाली वर्ग के रूप में देखा? तो रामशरण शर्मा ने। भारत, भारतीय इतिहास लेखन के संदर्भ में मार्क्सवादी विचारधारा का प्रयोग किया, तो ये सभी के सभी हो जाएँगे रामशरण शर्मा, रोमिला थापर और डी डी कौशाम्बी। मार्क्सवादियों को समझने के लिए इनमें से किसने वैज्ञानिक दृष्टिकोण को सर्वाधिक आवश्यक माना? तो इरफान हबीब हो जाएँगे, सौ ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट आर एस शर्मा की पुस्तक अर्बन डीके इन इंडिया निम्न में से किसके विकास के संबंध में है? तो ये सामंतवाद के विकास के संबंध है। और यहाँ हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। तो इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ उसकी सूचना, उसकी नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुँच सके। Okay, take care and bye bye.